सो हेलो दोस्तों स्वागत है आपके एक बार फिर मेरे चैनल पर मिरे नाम है प्योश और आज की वीडियो उन लोगों के लिए बहुत हेलपफुल होने वाली है जो एक सेकंड एंड फोन खरीदना चाहते हैं चाहे वो एंडरुट फोन हो या फिर आईफोन हो अगर आप एक स से होते हैं जिनके फोन में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है और वो अपना फोन रिसेल करते हैं अगर कोई अपना सेकंड एंड फोन बेच रहा है तो उसके फोन में या तो कोई डिस्प्ले प्रॉब्लम होती है या फिक कैमरा प्रॉब्लम होती है या बैटरी इशू होता है x, y, z, बहुत सरी चीज़े होती है जिसके बारे में हमें खरीदते टाइम नहीं पता होता है और हम फोन खरीद लेते हैं और guys जब हमें बाद में पता लगता है फोन खरीदने के बाद तो हम उसके मालिक को कुछ कहने ही पाते हैं in short वो हमें बेवकूफ बना देता है so guys हमें बेवकूफ नहीं बनना है हमें smartly काम करना है और आज की वीडियो का motto यह ही है कि आपको second hand phone लेने से पहले एक बार ये चीज़ ज़रू try कर लेनी है so guys मैं वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करता हूँ आपको अपने mobile screen पर ले जाता हूँ और आपको phone खरीदने से पहले क्या चीज़ करनी है उसके बारे में बताता हूँ तो वीडियो को लास्त तक जरूर देखना वीडियो बहुत interesting और बहुत ज़्यादा helpful होने वाली है so guys सीदा चलता है अपने mobile screen पर so guys हमें सबसे पहले एक app download कर लेनी है जिसका नाम है test m यह app आप app store और play store दोनों पर available है अगर आप iPhone खरीद रहे हैं तो उस बंदे के phone में app store पर जाकर यह application download कर लीजेगा और अगर आप कोई android phone खरीद रहे हैं यहाँ पर आपको simply next कर देना है यह user interface अपने features के बारे में बता रही है आप उसको next करते जाएए so guys आपके सामने side terms condition allow करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से आएगा इसमें guys अब आप three dot पे click करेंगे तो यह आपके phone के model के बारे में बता देगा मैं आपको example के लिए samsung के एक phone में करके दिखा रहा हूँ अगर आप किसी से second hand phone purchase कर रहे हैं तो उस phone के model name यहाँ पर आ जाएगा अब guys आपको उसको phone लेके सबसे पहले यह app download कर लेनी है अब guys इसमें बहुत सरे option है आप screen का test कर सकते हैं आप screen पर touch करेंगे और यहाँ पर लिखाएगा touch screen आप इस पर click करेंगे और guys आपको यह खुद बताएगा कि आपको करना गया है आपको start करना है और आपको सारे कोनों तक हर जगह तक ऐसे ऐसे अपनी screen को चला लेना है इसमें यह पता लग जाएगा कि आपकी जो phone की screen है वो कहां से damage है या कितनी सही है वो सब बता देगा तो guys यह देखे good job लिखा हो आया है इसका मतलब screen बिल्कुल ठीक है तो guys screen बिल्कुल ठीक है अब आप इसका hardware test कर सकते हैं hardware में जाके light sensor आपका हो गया, आप अपने charger का test कर सकते हैं कि इसके phone में charging cable है वो चार्जिंग केवल है वो सही से work कर रही है आप hardware buttons का use कर सकते हैं vibration का use कर के पता लगा सकते हैं कि वो चार्जिंग कर रहा है या नहीं कर रहा है आप उसके camera को test कर सकते हैं जैसे मैं suppose camera पर click करता हूँ so guys मैं camera test करके दिखाता हूँ back camera का आपको यहाँ पर start करना है और यहाँ पर मैं video बना रहा हूँ मैं ऐसे इसको भी तरफ करूँगा तो guys इस पर लिखाव आ रहा है good job it means आपका camera बिल्कुल सही है so guys इस app के थुरू आप बहुत सारे function का use करके पता लगा सकते हैं कि आपकी जो device जो आप खरीद रहे हैं वो बिल्कुल सही है या नहीं है आप इस app का use iPhone खरीदते भी कर सकते हैं क्योंकि guys यह app app store पर भी बिल्कुल free है आप इस app को बिल्कुल free में download कर सकते हैं और आप जिस बंदे से iPhone खरीद रहे हैं आप उसके phone में simply यह app download करके उस phone के features और functions का पता लगा सकते हैं क्योंकि सामने वाला बंदा आपको सही बात नहीं बताता है आप इस app का use करके उस phone के functions और features का पता लगा सकते हैं आपको सही से work कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं आज की वीडियो में इतना ही था आपको aware करने के लिए समझाने के लिए अगर वीडियो थोड़ी सी helpful हुई है और आपको पसंद आए तो वीडियो पर like कर दीजेगा चैनल को subscribe कर दीजेगा मैं ऐसे interesting वीडियो लाता रहता हूँ सो वाइस मैं मिलता हूँ आपसे next वीडियो में तक तक के लिए दोस्तो जै हिंद जै भारत